Hello friends, welcome to Rain Bashera YouTube channel. कैसे हैं दोस्तों? उम्मीद है कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज की वीडियो में छह ऐसी अपडेट्स हैं जो कि आप लोगों के मन में, हमारे मन में हमेशा ये सवाल बना रहता है। तो जब ये सवाल का जवाब मिलता है तो मैं सोचता हूं आप लोगों के सामने क्यों ना पेश कर दिया जाए। तो कुछ ऐसे ही अपडेट हैं जो हम, जो हमारे और आपके मन में सवाल चल रहे हैं। हो सकता है आपके भी मन में ये जवाब या सवाल आ रहा हो। आखिर क्या है पूरे डिटेल में इस वीडियो में हम जानेंगे। वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। वीडियो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है भाई, क्योंकि यहाँ पर फाइनल एग्जिट, जॉब ट्रांसफर, काफी सारी ऐसी बातें होने वाली हैं। वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक करके अपने भाई का सपोर्ट जरूर जरूर कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए कर लीजिएगा भाई, क्योंकि ऐसी जानकारी आपको इस चैनल पर हमेशा मिलती रहती है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो जैसा कि दोस्तों आप लोगों को मैंने पहले एक वीडियो में बताया था कि ये फ्लाइट में सफर करते समय अगर एक घंटा बीत जाता है फ्लाइट के टाइम से और उस फ्लाइट में आपको कोई सामान नहीं मिलता है तो आप उस फ्लाइट में खाना वगैरह कह सकते हो, उन्हें देना पड़ेगा। इसी प्रकार से यहाँ पर एक स्क्रीनशॉट और देख लीजिएगा। इसमें civil aviation authority Saudi Arabia की तरफ से यह बताया गया है कि यदि उड़ान में छह घंटे या उससे अधिक की समय देरी हो रही है तो हर यात्री हवाई अड्डे के होटल में ठहरने की और खाने पीने की हर चीज की व्यवस्था मांग सकता है और उन्हें देना पड़ेगा। यानी कि अब आपकी वेटिंग हो या कुछ वो छह घंटे से ज्यादा हो रही है तो आप खुद उस एयरपोर्ट पर इस चीज की मांग कर सकते हो और उन्हें देना ही पड़ेगा। दूसरी जो अपडेट है दोस्तों, यहाँ पर बताया गया है, ये देखिए, ये सवाल भी हमारे आपके मन में ये सवाल चलता ही रहता है। आखिर क्या, देखिए मेरे स्पॉन्सर ने मेरा Iqama खत्म होने के एक दिन पहले ही मेरा फाइनल एग्जिट लगा दिया। अब मेरा जब फाइनल एग्जिट लगा दिया है तो उसके एक दिन बाद भाई मेरा Iqama भी खत्म हो गया, लेकिन मुझे फाइनल एग्जिट कैंसिल करवाना है क्योंकि मेरा अभी बकाया उसके पास में बाकी है, हिसाब बाकी है, कैसे क्या होगा। तो जवाजात ने जो अपडेट में बात बताया, यहाँ पर उनका भी अपडेट भी देख लीजिएगा कि सऊदी कानून के मुताबिक फाइनल एग्जिट को जो स्पॉन्सर है वो अपने मुकीम या अफसर के जरिए कैंसिल कर सकता है। बस ये होता है कि मुकीम की, मुकीम की जो उनकी आईडी होती है वो वैलिड होनी चाहिए। उसके बाद में ये अपना फाइनल एग्जिट जो है उसको कैंसिल कर सकते हैं। वहीं पर जो दूसरी अपडेट है दोस्तों, कई बार क्या होता है कि हम फाइनल एग्जिट को लगवा कर कैंसिल करवाना चाहते हैं और फिर अपना जॉब ट्रांसफर करना लेना चाहते हैं, तो कैसे होगा ये चीज। तो यहाँ पर क्या बताया गया है, जवाजात ने एक बात बताया है कि अगर आपका फाइनल एग्जिट लग जाता है तो आपके पास साठ दिन का समय होता है। उस साठ दिन के अंदर अंदर आपको फाइनल एग्जिट कैंसिल करवाकर अगर आप जॉब ट्रांसफर करना चाहते हैं तो वो हो जाता है। अगर नहीं करते हैं तो साठ दिन के अंदर अंदर ही आपको देश छोड़ना होता है, यानी उनसठ दिन से साठ दिन के अंदर अंदर। इसमें कोई दो राय नहीं, अगर आप देश नहीं छोड़ते हो तो भैया ऐसे में आप जानो का काम जाने, फिर बाद में बड़ा सारा टिटिम्मा हो जाता है। तो फाइनल एग्जिट को कैंसिल करवा करके और उसके बाद में ट्रांसफर किया जा किया जा सकता है जॉब को, लेकिन इसमें आपके कफिल की राजीनामा होना जरूरी है। यहीं पर जो दोस्तों तीसरा अपडेट यहाँ पर आपको बता दूं, सॉरी चौथा अपडेट है कि मेरे ऊपर एक ट्रैफिक का जुर्माना है और मेरा passport खत्म हो चुका है, क्या मैं रिन्यूअल कर सकता हूं या जुर्माना भरना होगा। ये बड़ी इंपॉर्टेंट अपडेट है, खासतौर से passport जिनके पास में है, सऊदी अरब में है, आप किसी भी देश के हो चाहे जहां हो, अगर passport को आप ecr से ecnr करवाना चाहते हो या passport को रिन्यूअल करवाना चाहते हो तो आपको इस बात का विशेष तौर से ध्यान रखना चाहिए। यहाँ पर बताया गया है कि सऊदी कानून में passport को रिन्यूअल करने के लिए, ecr या ecnr करने के लिए आपको किसी प्रकार का केस आपके ऊपर या किसी प्रकार का आपके ऊपर जुर्माना नहीं होना चाहिए और आपका Iqama वैलिड होना चाहिए। ये सारी चीजें क्लियर होनी चाहिए। अगर ऐसा कुछ नहीं है तो आपका passport जो है वो रिन्यूअल ecr से ecnr नहीं किया जाएगा। दोस्तों यहाँ पर पांचवी अपडेट है, एक है छुट्टी को लेकर के। तो मैं सऊदी अरब से छुट्टी जाना चाहता हूँ, लेकिन मेरे ऊपर एक मोबाइल का इंस्टॉलमेंट यानी किस्त बाकी है, क्या मैं छुट्टी जा सकता हूं? तो जवाजात ने जो अपडेट में बताया है कि अगर आपके ऊपर किसी भी प्रकार का जुर्माना या किस्त या कुछ भी बाकी है तो उसको जमा करें तभी जाएं। देखिए छुट्टी जाने के लिए तो काफी लोग ऐसे हैं जो कि किस्त वाला मोबाइल हो या लैपटॉप हो, कुछ भी सामान ले लेते हैं तो छुट्टी चले जाते हैं जाते हैं। पर जो जवाजात कहते हैं उनका ये कहना है कि अगर ये सब चीजें जमा हो जाए, आपके ऊपर किसी प्रकार का जुर्माना ना हो तो ज्यादा बेहतर है। अब एक बात यहाँ पर एक भाई ने सवाल किया था कि सऊदी अरब में जो तीन महीने का टेम्परेरी work visa शुरू किया गया है उस पर कौन काम कर सकता है और कहाँ कहाँ काम कर सकता है। तो ये जो work visa टेम्परेरी यानी टेम्परेरी जो work visa है भाई, आपको यहाँ पर बात बता दूं, ये जो टेम्परेरी visa है ये चीज मक्का मदीना के लिए बनाया गया था, बनाया गया है, जहां पर इस रमजान के महीने में यानी रमजान से लेकर के और जो है बकरीद तक यानी हज तक यहाँ पर लोग आकर के काम करते हैं। ये टेम्परेरी visa जो है ये उन्हीं लोगों के लो, लो, उन्हीं लोगों के लिए लागू किया जाता है जो कि वहां पर आकर के खाली काम कर सकते हैं, अदरवाइज हर जगह ये लोग काम नहीं कर सकते। अब रही बात इसकी फीस क्या लगती है, थोड़ा इस चीज को काफी कई लोग अलग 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 तरीके से लेते देते हैं इसका फीस, ठीक है। तो इस पर मैं कोई कंफर्म नहीं करूंगा बात। हाँ, अगर आपका जिस तरीके से किसी एजेंट से बात बनती है, जम जाए तो आप इस काम को करवा सकते हो, लेकिन इसके लिए मुस्लिम ही होना चाहिए, ये भी एक बात क्लियर है। ये भी नहीं कि गैर मुस्लिम इसमें हो, तो इसके लिए मुस्लिम होना जरूरी है और यहाँ पर मक्का में ही आके काम करना होगा, ये भी जरूरी है। और हर जगह काम वो नहीं कर सकता है। तीन महीना खत्म होने के पहले उसको देश छोड़ना होगा, यानी तीन महीने में देश को छोड़ना होगा। ये टेम्परेरी work visa है, इसके लिए कोई ना तो Iqama की जरूरत है, कुछ भी जरूरत नहीं है। तीन महीने का टेम्परेरी visa जो सऊदी गवर्नमेंट ने जारी किया है, रमजान से और बकरीद यानी हज तक के लिए वैलिड होता है। I hope कि दोस्तों जानकारी आपको जरूर पसंद आएगी। वीडियो अगर अच्छा लगा हो, वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिएगा, आपके मन में कोई सवाल हो तो कमेंट जरूर कीजिएगा। तो चलिए फिर मिलेंगे आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट अपडेट के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद।